Hello dear students, you are most welcome in my YouTube channel Adarsh Institute of English. आज किस वीडियो में हम जो फर्स्ट लेसन है the inventor who kept his promise, जो कि सप्लीमेंट्री रीडर का फर्स्ट लेसन है, उस लेसन का सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे। इससे पहले जो हमने फर्स्ट पार्ट इसका डिस्कस किया था वो कहा किया था helped him in his experiments, यहाँ तक हम लोग इसे डिस्कस कर चुके हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पैसेज की ओर। यहाँ से पैसेज नंबर टेन लिखा है, आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद में, Edison found that he needed more money to carry on his experiments. After some time, कुछ समय के बाद में एडिसन ने फाउंड पाया दैट ही नीडेड कि उसे आवश्यकता थी मोर मनी और अधिक धन की, टू कैरी ऑन होता है जारी रखना, हिज अपने एक्सपेरिमेंट्स प्रयोग। कुछ समय के बाद में एडिसन ने ये पाया कि अपने प्रयोगों को जारी रखने के लिए उसे और अधिक धन की आवश्यकता है। And he wanted more books as he had read all the books he had at home. And और ही वांटेड वह चाहता था, मोर बुक्स और अधिक किताबें, और वह और अधिक किताबें चाहता था, एज जैसा कि या क्योंकि ही हैड रीड वह पढ़ चुका था, ऑल द बुक्स सारी पुस्तकें, ही हैड एट होम जो उसके पास घर पर थीं। वह और अधिक किताबें चाहता था क्योंकि जो किताबें उसकर उसके घर पर थीं वह उन सभी किताबों को पढ़ चुका था। He wanted to go out and see new places and new people. He wanted वह चाहता था, टू गो आउट बाहर जाना, वह बाहर जाना चाहता था, एंड टू सी देखना, न्यू प्लेसेस नए स्थानों को देखना चाहता था, न्यू पीपल नए लोगों को देखना चाहता था। वह बाहर जाना चाहता था तथा नए स्थानों को और नए लोगों को देखना चाहता था। ही वांटेड वह चाहता था, टू रीड पढ़ना, न्यू बुक्स नई किताबें, वह नई किताबें पढ़ना चाहता था, एंड टू इम्प्रूव होता है सुधारना, हिज नॉलेज अपने ज्ञान को, और अपने ज्ञान को सुधारना चाहता था। सो ही डिसाइडेड इसलिए उसने निश्चय किया, टू टेक अप करने का, अ जॉब एक नौकरी करने का, ऑन द रेलवे रेलवे में, इसलिए उसने रेलवे में एक नौकरी करने का निश्चय किया। एट फर्स्ट पहले तो, हिज पेरेंट्स उसके माता पिता ने, डिड नॉट लाइक पसंद नहीं किया, दिस आइडिया ये विचार। पहले तो उसके माता पिता ने उसके इस विचार को पसंद नहीं किया, एज जैसा कि ही वाज वह था, जस्ट ट्वेल्व ईयर्स ओल्ड केवल बारह वर्ष का, क्योंकि वह मात्र या केवल बारह वर्ष का था। तो पूरा अर्थ देखते हैं।
कुछ समय के बाद में एडिसन ने ये पाया कि अपने प्रयोगों को जारी रखने के लिए उसे और अधिक धन की आवश्यकता है और वह और किताबें चाहता था तथा या वह और किताबें चाहता था क्योंकि जो किताबें घर पर थीं उन किताबों को वह पढ़ चुका था। वह बाहर जाना चाहता था, नए स्थानों को देखना चाहता था और नए लोगों को देखना चाहता था, या वह नए स्थानों को और नए लोगों को देखना चाहता था। वह पढ़ना चाहता था न्यू बुक्स, या मतलब वह नई किताबों को पढ़ना चाहता था और अपने ज्ञान को या नॉलेज को सुधारना चाहता था। इसलिए उसने रेलवे में जॉब करने का निश्चय किया। पहले तो उसके माता-पिता ने उसके, उसका ये विचार पसंद नहीं किया क्योंकि वह मात्र उस समय ट्वेल्व ईयर्स का था, बारह वर्ष का था। उसके बाद है next passage, passage number eleven. But they agreed when he gave them good reasons for his decision. But लेकिन दे एग्रीड, वे सहमत हो गए, लेकिन वे सहमत हो गए व्हेन जब ही उसने गेव दिए देम उन्हें गुड रीजंस अच्छे कारण फॉर हिज डिसीजन अपने निर्णय के, लेकिन वे सहमत हो गए जब उसने अपने इस डिसीजन के उन्हें अच्छे कारण बताए। सो एडिसन, इसलिए एडिसन बीकेम हो गया अ न्यूज पेपर बॉय, एक अखबार बेचने वाला लड़का हो गया। एंड ट्रेवल्ड यात्रा करने लगा अप एंड डाउन, वैसे तो क्या वो ऊपर नीचे, द ट्रेन से टू डेट्रॉइट, मतलब इसलिए एडिसन अखबार बेचने वाला लड़का हो गया और डेट्रॉइट एक नगर, नगर है, स्थान है, डेट्रॉइट के स्थान या डेट्रॉइट स्थान तक आने जाने लगा, मतलब अप एंड डाउन ऊपर नीचे, मतलब जहाँ ट्रेन जाती थी वहाँ जाता था, वहाँ से आता था। फिर ही सोल्ड न्यूज़पेपर्स, उसने अखबार बेचे, स्वीट्स मिठाइयाँ बेची, एंड फ्रूट्स फल बेचे, and earned two dollars on the first day, और पहले दिन ही उसने दो डॉलर कमा लिए। ही उसने सेड टू हिज मदर, अपनी माँ से कहा, उसने अपनी माँ से कहा, एट सुपर सपर मीन्स शाम का भोजन, दैट नाइट उस रात, उस रात उस शाम के भोजन के समय उसने अपनी माँ से कहा, टेक ले लो दिस डॉलर मदर माँ, यानी माँ आप इस डॉलर को ले लो, एवरी नाइट हर रात के लिए, आई शैल गिव यू मैं आपको दूंगा, अ डॉलर एक डॉलर, फ्रॉम वाट जो आई अर्न मैं कमाता हूँ, वाट मतलब जो कमाता हूँ, मैं हर रात के लिए आपको एक डॉलर दूंगा जो मैं कमाता हूँ। And he kept his promise, और इस तरह से उसने अपना प्रॉमिस पूरा किया या अपना वचन पूरा किया। एक ही बार में पूरा अर्थ देखते हैं इसका।
लेकिन वे सहमत हो गए जब उसने अपने इस डिसीजन का या इस डिसीजन के अच्छे कारण बताए। जब उसने अपने इस डिसीजन के अच्छे कारण बताए तब वे सहमत हो गए। इसलिए एडिसन एक अखबार बेचने वाला लड़का हो गया और ट्रेन से डेट्रॉइट स्थान या डेट्रॉइट स्थान के लिए आने जाने लगा या यात्रा करने लगा। उसने न्यूज़पेपर्स बेचे, मिठाइयाँ बेची, फल बेचे और पहले दिन ही दो डॉलर कमाए फर्स्ट डे। अब पहले दिन ही उसने दो डॉलर कमाए। उसने शाम के भोजन के समय उसी रात अपनी माँ से कहा, माँ इस डॉलर को ले लो, प्रत्येक रात मैं जो कमाता हूँ या मैं तुम्हें एक डॉलर दूंगा जो मैं कमाता हूँ। और उसने अपना वचन पूरा किया। बढ़ते हैं नेक्स्ट पैसेज की ओर, passage number twelve. A year or two later Edison decided to produce his own newspaper. A year एक वर्ष और टू या दो लेटर बाद में, एक वर्ष या दो वर्ष के बाद में एडिसन ने डिसाइडेड निश्चय किया टू प्रोड्यूस निकालने का his own newspaper अपना स्वयं का अखबार। एक या दो वर्ष के बाद में एडिसन ने अपना खुद का अखबार निकालने का निश्चय किया। ही बाउट उसने खरीदी एन ओल्ड प्रिंटिंग प्रेस, एक पुरानी प्रिंटिंग प्रेस खरीदी। एंड और सेट इट अप इसे लगा दिया इन हिज रेलवे वैगन अपनी रेलगाड़ी के डिब्बे में। उसने एक पुरानी प्रिंटिंग प्रेस खरीदी और उसने अप, उसने उसे अपने रेलगाड़ी के डब्बे में लगा दिया। ही एडिटेड उसने एडिट किए, छापे, मतलब एडिट किए तो जोड़े, एंड प्रिंटेड छापे हिज न्यूज़पेपर अपना अखबार, मतलब उसने अपने अखबार को एडिट किया और उसे छापा। उसने अपना अखबार एडिट किया और छापा। सोल्ड बेचे अ नंबर ऑफ कॉपीज बहुत सारी कॉपियाँ, एंड मेड मोर मनी बहुत सा धन कमाया। उसने बहुत सारी कॉपियाँ बेची और बहुत सारा धन कमाया। विद द मनी उस धन से ही गोट उसने पाया, उस धन से उसने ये पाया। ही set up a small laboratory उसने छोटी सी प्रयोगशाला बनाई इन his railway wagon wagon अपने रेलगाड़ी के डब्बे में उसने एक छोटी सी प्रयोगशाला बनाई। अगर देखें इसका पूरी पैसेज का अर्थ एक साथ में तो हो जाएगा, एक या दो वर्ष के बाद में एडिसन ने अपना खुद का अखबार निकालने का निश्चय किया। उसने एक पुरानी प्रिंटिंग प्रेस खरीदी और उसे रेलगाड़ी के या अपनी रेलगाड़ी के डब्बे में लगा दिया। उसने इसे जोड़ा एंड प्रिंटेड हिज पेपर और अपने पेपर को प्रिंट किया, छापा और बहुत सारी कॉपियाँ बेची और उसने बहुत सारा धन कमाया। उस धन से उसने ये पाया या उसने क्या प्राप्त किया कि उसने अपनी रेलगाड़ी के डब्बे में एक छोटी सी प्रयोगशाला बना ली। अब आती है पैसेज नंबर थर्टीन।
When he was 15 he met with an accident that affected his career. When जब he was 15 वह पंद्रह वर्ष का था, ही मेट उसे मिला, विद एन एक्सीडेंट एक दुर्घटना हो गई, दैट जिसने अफेक्टेड प्रभावित किया his career उसके जीवन को। जब वह पंद्रह वर्ष का था तब एक घटना घट गई जिसने उसके जीवन को प्रभावित किया। वाइल ही वाज डूइंग जब वह कर रहा था, एन एक्सपेरिमेंट एक प्रयोग, इन हिज लेबोरेटरी अपनी प्रयोगशाला में, जब वह अपनी प्रयोगशाला में एक प्रयोग कर रहा था, द ट्रेन रेलगाड़ी राउंड मुड़ी या गोल घूमी और कॉर्नर कोने से, तो रेलगाड़ी एक कोने से मुड़ी। देर वाज था अ सडन अचानक जॉल्ट झटका, जोर का झटका जरा धीरे से लगा, अब बिट होता है थोड़ा सा टुकड़ा कह सकते हैं फास्फोरस का, फेल गिरा ऑन द फ्लोर फर्श पर, ऑफ his carriage उस रेलगाड़ी के डिब्बे के, एंड इट कॉट फायर और इसने आग पकड़ ली। मतलब अचानक एक झटका लगा और एक फास्फोरस का टुकड़ा फर्श पर गिरा जिसने आग पकड़ ली, उसकी रेलगाड़ी के डिब्बे के फर्श पर गिरा और उसने आग पकड़ ली। बिफोर पहले ही could put, put it out या कह सकते हैं लिखा हुआ है तो हो जाएगा पुट आउट, और अगर कहीं दिया होता है पुट आउट तो इसका मतलब होता है बुझाना। तो इससे पहले वह इसे बुझा पाता, द न्यूज़पेपर अखबारों ने हैड कॉट पकड़ ली फायर आग। इससे पहले वह उस आग को बुझा पाता, अखबारों में भी आग लग गई या अखबारों ने भी आग पकड़ ली। पूरा अर्थ अगर एक बार में देखें इसका तो हो जाएगा, जब वह पंद्रह वर्ष का था तो एक घटना घटी जिसने उसके करियर को बहुत प्रभावित किया। जब वह अपनी प्रयोग अपनी प्रयोगशाला में प्रयोग कर रहा था, रेलगाड़ी कोने से मुड़ी, अचानक एक झटका लगा, फास्फोरस का एक टुकड़ा फर्श उसकी रेलगाड़ी के फर्श पर गिरा, मतलब ऑफिस कैरेज रेलगाड़ी के फर्श पर गिरा और इसने आग पकड़ ली। इससे पहले वह आग को आग को बुझा पाता, अखबारों ने भी आग पकड़ ली, अखबारों में भी आग लग गई। Next passage the fire, passage number fourteen. The fire spread आग फैल गई, एंड एडिसन शॉर्टेड, एडिसन चिल्लाया, फॉर हेल्प सहायता के लिए। आग फैल गई और एडिसन सहायता के लिए चिल्लाया। The guard came, the guard came I in, in means, in means में भी होता है और इन मीन्स होता है अंदर, क्योंकि जब कहते हैं कि may I come in sir, तो मे आई कम इन, वो इन का मतलब होता है अंदर। जो यहाँ पर बोलते हैं मे आई कम इन, तो वो कम इन वो होता है in adverb, adverb of place, place के बारे में बताता है ये। और लेकिन इस तरह से वो बोलते हैं हम कि इन द रूम और ये सब वो होता है प्रीपोजिशन। तो द गार्ड केम इन, संरक्षक या गार्ड अंदर आए, एंड टुगेदर साथ साथ दे वर एबल वे सफल हो गए, टू पुट आउट बुझाने में द फायर आग को, साथ साथ वे आग को बुझाने में तो सफल हो गए, बट लेकिन दैट वाज द एंड, ये अंत था ऑफ एडिसन सर्विस, एडिसन की सेवा का या नौकरी का, ऑन द ट्रेन, ट्रेन में।
मतलब आग फैल गई, एडिसन सहायता के लिए चिल्लाया, गार्ड अंदर आए, साथ साथ भी आग को बुझाने में तो सफल हो गए, लेकिन ट्रेन में एडिसन की सर्विस का ही अंत था। He was dismissed, उसे डिसमिस कर दिया गया एट द नेक्स्ट स्टेशन. जैसे ही नेक्स्ट स्टेशन या अगला स्टेशन आया उसे काम से मुक्त कर दिया गया या डिसमिस कर दिया गया। In the next five years, अगले पाँच वर्षों में एडिसन ने टुक अप की जिप्स, यहाँ जॉब्स होएगा J O V S, J O B S, उसने नौकरियाँ की इन डिफरेंट सिटीज, विभिन्न शहरों में। अगले पाँच वर्षों में एडिसन ने विभिन्न शहरों में नौकरियाँ की। ही मेड, उसने बनाया, गुड यूज, अच्छा प्रयोग किया, ऑफ द लाइब्रेरीज, प्रयोगशालाओं का, वो सॉरी पुस्तकालयों का, उसने पुस्तकालयों का अच्छा प्रयोग किया। And made expert in factories, और फैक्ट्री काम में वह निपुण हो गया। एंड वर्कशॉप और प्रयोगशालाओं में। ही आस्क्ड देम क्वेश्चंस, वह उन लोगों से प्रश्न पूछता था। And learned a lot from them, उनसे बहुत कुछ सीखता था। एंड वर्कड, काम करता था, हार्डर और अधिक एट his experiments, अपने प्रयोगों पर, और अपने प्रयोगों पर और अधिक परिश्रम करता था। तो क्या मतलब हुआ, पूरा अर्थ अगर एक बार में देखें तो द फायर से यहाँ से द फायर स्प्रेड से आग फैल गई, एंड और एडिसन चिल्लाया फॉर हेल्प, सहायता के लिए, मतलब आग फैल गई और एडिसन सहायता के लिए चिल्लाया, गार्ड अंदर आए, साथ साथ भी आग को बुझाने में तो सफल हो गए, लेकिन ये एडिसन मतलब रेलगाड़ी में एडिसन की नौकरी का अंत था, उसे नेक्स्ट स्टेशन पर काम से मुक्त कर दिया गया या छुट्टी दे दी गई या हटा दिया गया। अगले पाँच वर्षों में एडिसन ने विभिन्न शहरों में नौकरियां की, उसने अपनी पुस्तकालय का अच्छा प्रयोग किया और अपनी फैक्ट्री के काम में उसे निपुणता मिल गई और वह वर्कशॉप या प्रयोगशाला में वह निपुण हो गया। मतलब फैक्ट्री के काम में और वर्कशॉप के काम में या प्रयोगशाला में वह निपुण हो गया। वह लोगों से बहुत सारे प्रश्न पूछता था and learned a lot from them, और उनसे बहुत अधिक कुछ या उनसे बहुत अधिक सीखता था अपने और अपने प्रयोग में और अधिक कठिन परिश्रम करता था। नेक्स्ट पैसेज है यहाँ से, ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस पीरियड के समय ही वाज वह था आउट ऑफ अ जॉब, एक नौकरी से दूर, फॉर अ शॉर्ट टाइम, कुछ समय के लिए, एंड वाज स्टेइंग और ठहरा हुआ था विद अ फ्रेंड, एक मित्र के साथ में। मतलब इस पीरियड के दौरान, इस काल के दौरान या इस समय के दौरान वह नौकरी से दूर था, कुछ समय के लिए उसके पास कोई नौकरी नहीं थी और वह अपने एक मित्र के साथ ठहरा हुआ था। दिस यंग मैन, ये युवा आदमी, वाज वर्किंग, काम कर रहा था, इन अ कंपनी देयर, एक कंपनी में ये आदमी काम कर रहा था। इन दैट कंपनी, उस कंपनी में they had an important machine, एक बड़ी महत्वपूर्ण मशीन थी।
वन डे एक दिन द मशीन स्टॉप्ड, मशीन रुक गई, सडनली अचानक। एक दिन अचानक मशीन रुक गई। एडिसन वाज था देयर वहाँ, एट द टाइम उस समय, उस समय एडिसन वहीं था। He had look, he had took a look, उसने एक दृष्टि डाली, एट द मशीन, मशीन मतलब उसने मशीन पर एक झलक डाली, एंड रिपेयर्ड इट, और इसे रिपेयर कर दिया, मरम्मत कर दिया, विद इन अ शॉर्ट टाइम, बहुत कम समय में इसे मरम्मत कर दी। The manager of the company, company के मैनेजर ने लाइक्ड एडिसन, एडिसन को पसंद किया, कंपनी के मैनेजर ने एडिसन को पसंद किया, and gave him a good job, उसे एक अच्छी नौकरी दे दी। एडिसन ने पेड ऑफ चुका दिए हिज डेब्ट्स अपने कर्ज, एडिसन ने अपने सारे कर्ज चुका दिए, एंड इम्प्रूव्ड हिज लेबोरेटरी, और अपनी प्रयोगशाला को उसने सुधारा। अगर पूरी पैसेज का एक बार में अर्थ देखा जाए ड्यूरिंग यहाँ से यहाँ तक, तो ये हो जाएगा कि इस काल के समय या इस समय के दौरान एडिसन के पास कोई नौकरी नहीं थी और वह अपने एक मित्र के साथ ठहरा हुआ था। ये व्यक्ति या युवा व्यक्ति एक कंपनी में वहाँ काम करता था और उस कंपनी में, उस कंपनी में एक महत्वपूर्ण मशीन थी। एक दिन अचानक मशीन रुक गई, एडिसन वहीं पर था उस समय, या उस समय एडिसन वहीं था। उसने उस मशीन की ओर एक दृष्टि डाली और जरा से समय में, बहुत कम समय में इसकी मरम्मत कर दी। मैनेजर ने या कंपनी के मैनेजर ने एडिसन को पसंद किया और उसे एक अच्छी नौकरी दे दी। एडिसन ने अपने सारे कर्ज चुका दिए और अपनी प्रयोगशाला को सुधारा। उसके बाद आती है next passage. In the next six years, अगले छः वर्षों में, अगले छः वर्षों में एडिसन ने मेड बनाई अ सीरीज श्रृंखला ऑफ इन्वेंशंस खोजों की। अगले छः वर्षों में एडिसन ने खोजों की एक श्रृंखला बनाई। वन इन्वेंशन फॉलोड, वन एक इन्वेंशन खोज, फॉलोड अनुसरण किया, अनदर दूसरी, क्विकली तेजी से, मतलब एक खोज के बाद में तेजी से जल्दी जल्दी उसने दूसरी खोज को किया। एंड एडिसन अर्नड, एडिसन ने अर्नड कमाया, मोर फेम बहुत सारी प्रसिद्धि, एंड मनी धन। एडिसन ने बहुत सारी प्रसिद्धि कमाई, बहुत सारा धन कमाया। इन 1877, 1877 में ही वाज वर्किंग, वह काम कर रहा था, ऑन अ मशीन, एक मशीन पर, दैट कुड जो रिप्रोड्यूस निकाल सकती थी, मैं द ह्यूमन वॉइस मानव की आवाज़, जो मानव की आवाज़ को निकाल सकती थी। मतलब 1877 में वह एक महत्वपूर्ण मशीन पर काम कर रहा था जो कि मानव की आवाज़ निकाल सकती थी। द नेक्स्ट ईयर अगले वर्ष ही उसने एक्चुअली वास्तव में मेड वन उनमें से एक ऐसी मशीन बनाई। इट वाज तब, इट वाज ये था, देन तब, कॉल्ड पुकारते थे द टॉकिंग मशीन, तब इसे बात करने वाली मशीन के नाम से पुकारा जाता था। बी हम कॉल इट से पुकारते हैं ग्रामोफोन नाउ, अब इसे हम ग्रामोफोन पुकारते हैं। द सेम ईयर उसी वर्ष ही वाज इनवाइटेड, उसे आमंत्रित किया गया to the White House, White House of Washington, तो उसे वाशिंगटन के व्हाइट हाउस में आमंत्रित किया गया या बुलाया गया। देखते हैं इस पैसेज का पूरा अर्थ एक ही बार में, यहाँ से यहाँ तक। तो लिखा है, अगले छः वर्षों में एडिसन ने खोजों की एक श्रृंखला बनाई। उसने तेज़ी के साथ एक खोज के बाद दूसरी खोज की। एडिसन ने बहुत सारी प्रसिद्धि कमाई, बहुत सा धन कमाया। 1877 में वह एक महत्वपूर्ण मशीन पर काम कर रहा था जो कि मानव की आवाज़ को निकाल सकती थी। अगले वर्ष उसने वास्तव में उसमें से एक मशीन को बना दिया। तब इसे ग्रामोफोन के नाम से जानते थे, मतलब तब इसे बात करने वाली मशीन के नाम से जानते थे। अब हम लोग जानते हैं इसे ग्रामोफोन के नाम से। उसी वर्ष उसके लिए वाशिंगटन में व्हाइट हाउस में बुलाया गया। तो आज की वीडियो में बस इतना ही देखते हैं, वरना वीडियो लेंथी हो जाएगी। उसके बाद ये हो जाएगा इसका पार्ट सेकंड, और इसके बाद में डिस्कस करेंगे लास्ट पार्ट इसका। जब इसके तीनों पार्ट हो जाएंगे फिर डिस्कस करेंगे इसके शॉर्ट क्वेश्चन। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.